नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। मौजूदा समय में आप जिस किसी भी ऑपरेटर का सिम इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन अब जब अगली बार आप सिम खरीदने जाएंगे तो आप पर भी सिम से जुड़ा ये नया नियम लागू होगा। आइए जानते हैं क्या है वह नियम और आपके लिए क्या बदल जाएगा। दरअसल बिना सिम के कोई भी फोन किसी डिब्बे से कम नहीं है। कुछ लोगों का काम सिर्फ एक सिम में चल जाता है, तो कई ऐसे भी लोग हैं जिन्हें एक से ज्यादा सिम खरीदने की जरूरत पड़ती है। अच्छी बात यह है कि सिम को लेकर एक नए नियम का ऐलान हुआ है। देश में डिजिटलाइजेशन को ध्यान में रखते हुए दूरसंचार विभाग ने जानकारी दी है कि अब नया SIM कार्ड खरीदने पर अब ग्राहकों को सिर्फ डिजिटल या फिर ई केवाईसी जमा करना होगा, यानी कि पेपर बेस्ड केवाईसी पर पूरी तरह से रोक लग जाएगी। SIM कार्ड का नया नियम 1 जनवरी 2024 से लागू कर दिया जाएगा। 1 जनवरी 2024 से टेलीकॉम कंपनियां सिर्फ डिजिटल केवाईसी ही करेंगी। कई लोगों का ये सवाल होता है कि आखिरकार ये केवाईसी क्या होता है। इसे आसान शब्दों में कहा जाए तो इसमें ग्राहक की पूरी जानकारी होती है। बता दें कि केवाईसी कराना सभी के लिए अनिवार्य है। इसका फुल फॉर्म है नो योर कस्टमर। इन नियमों के तहत अगर आप नया सिम खरीदने जा रहे हैं या फिर आप एक SIM कार्ड बेचने वाले विक्रेता हैं तो आपका यानी कस्टमर का तो वेरिफिकेशन होगा ही, साथ-साथ विक्रेता का भी वेरिफिकेशन होगा और उसे SIM कार्ड का रजिस्ट्रेशन भी करवाना होगा। वहीं सिम डीलरों का पुलिस वेरिफिकेशन भी अब अनिवार्य होगा। नए नियम लागू होने के बाद किसी दूसरे के नाम पर सिम खरीदने वालों पर नकेल कसी जाएगी। नए SIM कार्ड नियम धोखाधड़ी से निपटने के उद्देश्य से लागू किए गए हैं। इन नियमों का पालन नहीं करने पर 10 लाख रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। बता दें कि इसमें सिम खरीदने की संख्या भी सीमित कर दी गई है। एक पहचान के आधार पर अभी भी 9 SIM कार्ड तक ले सकते हैं। अब नए नियमों के तहत नए SIM कार्ड खरीदने या किसी मौजूदा नंबर पर नए सिम के लिए आवेदन करने के लिए आधार के साथ ही डेमोग्राफिक डेटा अनिवार्य होगा। नए नियमों में बल्क SIM कार्ड खरीदने या बेचने के लिए आपके पास बिजनेस कनेक्शन होना जरूरी है। वहीं अगर आप किसी SIM कार्ड को डीएक्टिवेट करवाते हैं तो उसके 90 दिन पूरे होने के बाद ही किसी दूसरे कस्टमर को वह सिम इशू किया जा सकता है। सिम डीलर यदि किसी भी अवैध गतिविधि में शामिल पाए जाते हैं तो दूरसंचार ऑपरेटर के साथ उनका संबंध 3 साल तक की अवधि के लिए समाप्त कर दिया जाएगा।
अगर कोई सिम वेंडर 30 नवंबर तक रजिस्टर नहीं हुआ है तो जुर्माना लगाने के साथ उसे जेल भी भेजा जा सकता है। बता दें कि केंद्रीय संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने नए नियमों की घोषणा करते हुए कहा कि बावन से अधिक फर्जी तरीके से हासिल किए गए लाखों कनेक्शन पहले ही ब्लॉक किए जा चुके हैं। इसके साथ ही सड़सठ हजार डीलर्स को भी ब्लैकलिस्ट किया गया है। बता दें कि अब जब आप नए साल में एक जनवरी के बाद सिम खरीदने जाएंगे तो बायोमेट्रिक के जरिए आपकी डिटेल को वेरीफाई किया जाएगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि टेलीकॉम मिनिस्ट्री का ये नियम सभी कंपनियों के लिए अनिवार्य बताया गया है। टेलीकॉम डिपार्टमेंट ने मंगलवार को एक नोटिफिकेशन जारी करके बताया कि नए साल यानी कि 1 जनवरी 2024 से सिम कार्ड खरीदने के नियम में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। इस नियम के तहत अब किसी भी ग्राहक को सिम कार्ड लेने के लिए ई केवाईसी करना जरूरी होगा। पहले आपको फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा करने पड़ते थे, जो काफी महंगे भी होते थे और समय भी बहुत ज्यादा खर्च होता था। सरकार ने इसको लेकर फैसला पहले ही कर लिया था। अगस्त में हुए फैसले को लागू करने में देरी होती रही। इस दौरान सिम कार्ड वेंडर्स की भी वेरिफिकेशन की जाएगी। दरअसल सरकार साइबर फ्रॉड से निपटने की तैयारी कर रही है और इसी कड़ी में ये फैसला लिए गए हैं। इससे पहले कोई भी किसी भी व्यक्ति के नाम पर सिम कार्ड इशू करवा लेता था और उसे यूज करता रहता था, लेकिन अब डिस्ट्रीब्यूटर, स्टोर स्टाफ और पॉइंट ऑफ सेल तक की भी वेरिफिकेशन की जाएगी। इससे ये साफ हो जाएगा कि किसने सिम इशू की है और कुछ गड़बड़ होने की स्थिति में उसी से जवाब मांगा जाएगा। यानी सरकार फ्रॉड के मामले को लेकर काफी गंभीर है। इनसे निपटने के लिए लगातार नई रणनीति बनाई जा रही है। वहीं 1 जनवरी से लागू होने वाले इस फैसले को लेकर कई अन्य खबरें भी चल रही हैं, लेकिन नए सिम लेने में इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। नया मोबाइल कनेक्शन लेने के लिए बाकी नियम नहीं रहेंगे और उसमें किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया गया है। बस आपको सिम कार्ड हासिल करने से पहले इन चीजों का ध्यान रखना होगा। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए darsh news के साथ।